तो भाई फेस्टिव सीजन की sale आने वाली है एंड तुम लोग दबा के laptops खरीदने वाले हो। अभी हमने रिसेंटली बहुत सारे gaming laptops तो रिव्यू कर दिए हैं चैनल पे, लेकिन आप में से मेरी ऐसी बहुत सारी ऑडियंस है जो thin and light laptop prefer करते हैं, जिनका काम थोड़ा ऑफिस लेवल का होता है, मल्टीटास्किंग वगैरह करते हैं, नॉर्मल वेब ब्राउजिंग, ओटीटी वगैरह देख लिया एंड उनको हल्का laptop चाहिए, फिर चाहे वो ऑफिस जाने वाले लोग हो, फिर चाहे कॉलेज या स्कूल स्टूडेंट्स हो। तो आपके लिए आज हमारे पास है तीन laptop asus की तरफ से इनकी प्रसिद्ध vivobook सीरीज। भाई जब भी laptops में thin n light की बात होती है ना, मतलब vivobook तो सबसे पहले दिमाग में आता है। And yes, this video is made in collaboration with Asus and Intel. तो आपको आज इस वीडियो में ASUS Vivobook सीरीज के तीन laptop मैं दिखाऊंगा, जिसके अंदर OLED डिस्प्ले वाला laptop भी है, फ्लिप वाला laptop भी है, H सीरीज के प्रोसेसर के साथ भी है। तो अपने डिफरेंट डिफरेंट यूज के सिनेरियो के हिसाब से आप इन तीनों में से कोई एक laptop सेलेक्ट कर सकते हो इस अपकमिंग sale में। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले vivobook 16 से। ये laptop आता है Intel Core i5 13500H processor के साथ, जो हमारा 12 कोर 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। 4 पी कोर्स मिलते हैं इसके अंदर एंड 8 ई कोर्स मिलते हैं। और ये जो H सीरीज वाले प्रोसेसर होते हैं ना, ये हाई परफॉर्मेंस वाले प्रोसेसर होते हैं, ये यूजुअली हमारे को gaming laptops मिलते हैं। ये प्रोसेसर आपको एक thin n light laptop में मिल रहा है, तो आप परफॉर्मेंस की अच्छी उम्मीद इससे कर सकते हो। एंड इस laptop के अंदर हमारे को मिल जाएगी sixteen GB RAM dual channel में D D R four thirty two hundred megahertz clock speed वाली, जिसमें से एट जीबी रैम सोल्डर्ड है और एक स्लॉट हमारे को मिलेगा। तो एक स्लॉट के अंदर आप सिक्सटीन जीबी फ्यूचर में लगा सकते हो। टोटल ट्वेंटी फोर जीबी तक ये मैक्सिमम अपग्रेड हो जाएगा। और इसके अंदर मिलती है फाइव वन टू जीबी की जेन थ्री एस एस डी हमारे को। कनेक्टिविटी के मामले में WiFi six E and Bluetooth version five point three. और भाई asus की vivobook सीरीज है तो MS Office home and student आपको लाइफ टाइम के लिए इसके अंदर मिलेगा। एंड इस laptop के अंदर 42 वॉट आवर की बैटरी हमारे को मिलती है, साथ में 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी ये सपोर्ट करता है। तो जिनको thin n light laptop के साथ एक बड़ी डिस्प्ले पसंद है वो लोग इसको कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे को 16 इंचेस की फुल एचडी डिस्प्ले मिलती है, एंटी ग्लेयर वाली। और बेस्ट पार्ट इसके डिस्प्ले के बारे में, इसके अंदर हमारे को सिक्सटीन इस टू टेन वाला एस्पेक्ट रेशियो मिलता है। एंड इसके डिस्प्ले का जो पैनल है वो हमारे को आईपीएस वाला मिलता है। बेसिक डिस्प्ले है, 45% एनटीएससी, 250 निट्स की ब्राइटनेस। नॉर्मल ऑफिस के काम करने हो कोई दिक्कत नहीं होगी। ओटीटी वगैरह देखते हो, यूट्यूब वगैरह पे कंटेंट देखते हो, उसके लिए बढ़िया है इसकी डिस्प्ले। एंड इस laptop का वेट हमारे को under टू केजीज मिलता है, टू बी स्पेसिफिक 1.8 केजीज के आसपास। और बाकी इसके अंदर हमारे को मिलता है फुल साइज का कीबोर्ड, जो हमारा सिंगल कलर बैकलिट कीबोर्ड है, व्हाइट कलर की लाइट जलती है, तो अंधेरे अंधेरे में काम करनी हो कोई ऐसी दिक्कत नहीं होगी। और इस laptop के ट्रैक पैड के कॉर्नर में हमारे को फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाएगा, जो काफी अच्छा खासा काम कर जाता है। और इस laptop के अंदर मेरे को एक और चीज बढ़िया लगी, इसका जो हिंज है ना वो पूरा का पूरा 180 डिग्रीज तक चला जाता है, तो किसी का हाथ वगैरह लग जाए एक्सीडेंटली तो एकदम से पीछे जाएगा तो टूटेगा नहीं। और हमारे चैनल पे वैसे तो vivobook के काफी रिव्यूज वगैरह हैं, इस वाले मॉडल का स्पेसिफिकली नहीं है, अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे तो मिल जाएगा। डेडिकेटेड रिव्यू एक बार देख लेना ताकि इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। और अब जो सेकंड laptop है हमारे पास वो है ASUS Vivobook 15 OLED। इसका वैसे हमने डेडिकेटेड रिव्यू कर रखा है हमारे चैनल पे। इसके अंदर भी हमारे को मिलता है Intel Core i5 13500H processor, जो हमारा 12 कोर 16 थ्रेड्स प्रोसेसर है। 4 पी कोर्स मिल जाएंगे, 8 ई कोर्स मिल जाएंगे, sixteen GB D D R four RAM मिल जाएगी इसके अंदर, डुअल चैनल में thirty two hundred megahertz clock speed वाली। इसके अंदर भी सेम वही सीन है, एट जीबी रैम सोल्डर्ड है, एट जीबी की स्टिक लगी हुई है इसके अंदर। एंड उसको फ्यूचर में अपग्रेड करना हो तो 8 निकाल के 16 लगा सकते हो, मैक्सिमम ट्वेंटी फोर जीबी तक अपग्रेड ये हो जाएगा। फाइव वन टू जीबी की जेन थ्री एस एस डी हमारे को इसके अंदर मिलेगी, लेकिन ये जेन फोर भी सपोर्ट करता है। फ्यूचर में जेन फोर वाले लगानी हो तो वो भी आप लगा सकते हो। और कनेक्टिविटी के मामले में WiFi six E and Bluetooth version five point three मिल जाएगा। MS Office home and student life time के लिए आपको मिल जाएगा। फिफ्टी वॉट आवर की बैटरी इसके अंदर मिल जाती है एंड यस ये भी 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अब जिनको 16 इंचेस वाला laptop बड़ा लगता है तो वो 15.6 इंचेस वाला कंसिडर कर सकते हैं। एंड इस laptop का जो फॉर्म फैक्टर है ना, वो ही एक मेरे को सबसे बढ़िया चीज लगी। 19.9 mm ये थिक है, 1.66 केजीज के आसपास इसका वेट है। तो laptop ज्यादा हैवी नहीं है, वर्किंग प्रोफेशनल हो, स्टूडेंट हो, कैरी वैरी करना है तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। एंड इसके अंदर भी हमारे को फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा, सिंगल कलर बैकलिट कीबोर्ड मिल जाता है फुल साइज वाला। एंड ओवरऑल laptop से आप बिल्कुल vivobook वाली फील आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। एंड मेनली इस laptop का की हाईलाइट भाई इसकी डिस्प्ले। इसके अंदर हमारे को 15.6 इंचेस की ओलेड डिस्प्ले मिलती है, 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आती है, 100% DCI-P3 colour gamut के साथ। और बाकी सर्टिफिकेशंस वगैरह जैसे पैंटोन वैलिडेटेड है, display HDR true black 600 certified है, डॉल्बी विजन सर्टिफाइड है। तो भाई जिनको एक पतले फॉर्म फैक्टर के साथ एक तगड़ी डिस्प्ले चाहिए ना, तो भाई इस laptop की डिस्प्ले जो आपकी आंखों को परम आनंद देगी, जो भाई कलर्स ये प्रोड्यूस करती है, जो भाई कंटेंट दिखाई देता है इसके ऊपर। फिर चाहे आप प्रोडक्टिव टास्क कर रहे हो लाइक थर्टीन फाइव हंड्रेड एच के अंदर आप वीडियो एडिटिंग आराम से कर सकते हो, फोटो एडिटिंग आप आराम से कर सकते हो, तो उसके अंदर कलर ग्रेडिंग वगैरह करनी हो तो इसकी डिस्प्ले उसके अंदर भी काम आ जाएगी। और बाकी डिटेल में इस laptop के बारे में जानना, इसका रिव्यू है हमारे चैनल के ऊपर, आप वो चेकआउट कर सकते हो, लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। एंड द थर्ड वन हमारा सुंदरता से भरपूर एस फोर्टीन फ्लिप। भाई सिक्सटीन इंचेस नहीं चाहिए, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स नहीं चाहिए, फोर्टीन इंचेस का छोटा पतला दुबला हल्का laptop and flip word use हो रहा है, यानी कि भाई 360 आप इस laptop को घुमा सकते हो। इसके अंदर हमारे को मिलता है Intel Core i five thirteen thirty five U processor, जो हमारा टेन कोर ट्वेल्व थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। इसके अंदर हमारे को टू पी कोर्स मिलते हैं एंड एट ई कोर्स मिलते हैं। और ये जो यू सीरीज वाले प्रोसेसर होते हैं ना, ये एच सीरीज और पी सीरीज से थोड़ा नीचे वाले होते हैं। बेसिक टास्क करने हो, बेसिक मल्टीटास्किंग करनी हो, ऑफिस वाला काम करना हो, स्टडी वगैरह करनी हो आपको अगर स्टूडेंट हो, वो सारे टास्क ये इजीली करवा देगा। लाइक बेसिक लेवल की वीडियो एडिटिंग होगी, बेसिक लेवल की फोटो एडिटिंग होगी। ज्यादा एडवांस लेवल पर अगर आप जाओगे तो आपको एच सीरीज का प्रोसेसर चाहिए। एंड इसके अंदर भी हमारे को sixteen GB D D R four thirty two hundred megahertz clock speed वाली रैम मिल जाती है डुअल चैनल में। एंड ये भी मैक्सिमम ट्वेंटी फोर जीबी तक अपग्रेड हो जाता है। फाइव वन टू जीबी की जेन थ्री एस एस डी हमारे को मिल जाएगी, WiFi six E and Bluetooth version five point three मिल जाएगा, M S Office home and student twenty twenty one life time के लिए। और ये आता है फिफ्टी वॉट आवर की बैटरी के साथ एंड फोर्टी फाइव वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और तो और साथ में टाइप सी पावर डिलीवरी को भी सपोर्ट करता है ये, यानी कि टाइप सी चार्जर के थ्रू भी आप इस laptop को चार्ज कर सकते हो। और इस laptop की भाई मेनली जो लुक्स है ना, वो सबसे ज्यादा प्रीमियम निकल के आती है। इसकी जो टॉप लिड है ना, वो हमारे को एल्यूमिनियम की मिल जाती है। एंड इस laptop की थिकनेस भी ऐसा ज्यादा नहीं है, 18.9 mm थिक है, 1.6 केजीज इसका वेट है, लाइट वेट laptop है हमारा। और ये आता है 14 इंचेस की फुल टच डिस्प्ले के साथ, जिसकी पीक ब्राइटनेस 300 निट्स की है। एंड इसके अंदर हमारे को बेसिक डिस्प्ले मिलती है, फुल एचडी डिस्प्ले है एंड यहाँ पे 45% एनटीएससी हमारे को मिल जाती है। और भाई जिसकी फुल टच डिस्प्ले ना, इसके साथ हमारे को asus का स्टाइलस 2.0 भी मिलता है, जिसके थ्रू आप नोट्स वगैरह बना सकते हो, थोड़ा बहुत प्रोडक्टिव वगैरह का टास्क करना हो, टैबलेट की तरह इसको यूज करना हो तो आप इसको इस तरीके से यूज भी कर सकते हो। एंड जिसकी डिस्प्ले है वो मल्टी टच को भी सपोर्ट करती है। एंड इसकी डिस्प्ले को आप अपनी फिंगर से भी इजीली यूज कर सकते हो। फॉर लाइक आपको स्क्रॉलिंग करनी हो, आप कुछ आर्टिकल पढ़ रहे हो, सोशल मीडिया स्क्रॉल कर रहे हो, तो उसके अंदर भी काफी अच्छी तरीके से काम आ जाती है। एंड जैसे कि हमारा फोर्टीन इंचीज वाला laptop है तो यहाँ पे फुल साइज का कीबोर्ड नहीं मिलेगा हमारे को, सिंगल कलर बैकलिट कीबोर्ड मिलता है हमारे को इसके अंदर। और इसके अंदर भी हमारे को फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा, जो इसका पावर बटन है ना वही इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर है और काफी अच्छा खासा फास्ट काम कर जाता है। और अगर इस laptop के बारे में भी डिटेल में जानना है, कुछ इन्फॉर्मेशन और ज्यादा डेप्थ में चाहिए, थोड़ी परफॉर्मेंस, कुछ अगर गेम वेम देखने हो कि कैसे चलते हैं इसके अंदर, हमने इसका भी डेडिकेटेड रिव्यू बना रखा है, आप वो जाके चेकआउट कर सकते हो, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। एंड बस ये थे मेरी तरफ से asus के तीन vivobook सीरीज के laptop, thin and light series के, जो आप अपने लिए कंसिडर कर सकते हो अपकमिंग sale में। काफी ज्यादा प्राइसेस वगैरह डाउन होंगे, लिंक मैं सबके दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। और भाई बैंक ऑफर और कार्ड ऑफर वगैरह भी चेकआउट कर लेना, उसके ऊपर और भी discount मिल जाएगा। एंड आपको इन तीनों laptop में से कौन सा laptop ज्यादा पसंद आया मेरे को कमेंट करके बताना, और आप में से कौन लोग vivobook सीरीज का laptop यूज कर रहे हो वो भी मेरे को कमेंट करके बताना। पसंद आए वीडियो लाइक मार देना, पहली बार आया सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।